ambikapur के दरिमा थाना क्षेत्र में सरगुजा कांग्रेस जिला अध्यक्ष राकेश गुप्ता पर एफआईआर दर्ज किया गया है। दरअसल 22 जुलाई को कांग्रेस जिलाध्यक्ष के करजी स्थित फार्म हाउस में काम कर रहे एक मजदूर की करंट लगने से मौत हो गई थी। घटना की सूचना मिलते ही दरिमा थाना पुलिस मौके पर पहुंची। मामले में पुलिस ने शव पंचनामा कराया और गवाहों के आधार पर कांग्रेस जिलाध्यक्ष के ऊपर कार्य में लापरवाही बरतने का मामला दर्ज किया है। वहीं इस मामले में कांग्रेस जिलाध्यक्ष ने बताया कि फार्म हाउस में काम कर रहे एक मजदूर की हाई वोल्टेज करंट लगने से एक्सीडेंटल मौत हो गई है। इस मामले में पुलिस की ओर से कोई नोटिस नहीं मिला है। नोटिस मिलने पर कानून का पालन करते हुए अपना पक्ष रखूंगा।
करजी में हमारे फार्म में काम करते हुए बसंत जो शिवपुर निवासी थे, उनका 11 के वी में के संपर्क में आने से एक्सीडेंट में डेथ हो गया और उस पर मर्म भी कायम हुई थी और एमएलसी भी हुआ था। तो मुझे लगता है कि ये प्रक्रिया का एक पार्ट होगा जो एफआईआर हुआ है, लेकिन मुझे कोई नोटिस अभी मिली नहीं है। मुझे जब नोटिस मिलेगी तो मैं कानून का पालन करूंगा और नियमानुसार अपना पक्ष में रखूंगा।
पर पुलिस का बयान आ रहा है कि राकेश गुप्ता जी के ऊपर एफआईआर किया गया है, तो कहाँ तक आप सही मानते हैं इस एफआईआर को?
पहले नोटिस मिल जाए मुझे। मैं उस दिन रायपुर में था और रास्ते में आते आते मुझे जानकारी मिली कि ambikapur पहुंचते पहुंचते कि घटना हुई है, एफआईआर हुई है। तो मैं पहले देखूंगा, समझूंगा और एफआईआर किन्होंने किया है और उनका क्या बात है, उसको देखने के बाद ही मैं कुछ कह पाऊंगा।
इस पूरे मामले में दोषी किसे माना जाए, कुछ भी कहना मुमकिन नहीं है। फार्म हाउस पर कार्य कराने वाले मालिक दोषी हैं अथवा कार्य करने वाले मजदूर की लापरवाही या फिर बिजली विभाग को दोषी ठहराया जाए, जिसने घर के बगल से हाई वोल्टेज लाइन ले जाने का कार्य किया है। फिलहाल पुलिस ने नियम सम्मत कार्यवाही करते हुए फार्म हाउस के मालिक राकेश गुप्ता पर कार्रवाई की है। पुलिस अधीक्षक भावना गुप्ता ने बताया कि राकेश गुप्ता के फार्म हाउस में करंट की चपेट में आने से एक मजदूर की मौत हो गई थी। फिलहाल पुलिस आईपीसी की धारा 304 ए के तहत मामला दर्ज कर जांच कर रही है।
बाईस तारीख को बसंत बेग नामक एक व्यक्ति 40 वर्षीय उम्र जो शिवपुर ग्राम का रहने वाला था, उसकी मृत्यु हो गई थी। ये करजी में एक फार्म हाउस स्थित ये है फार्म हाउस है, राकेश गुप्ता जी का फार्म हाउस है। वहाँ पे उसकी इलेक्ट्रिक शॉक से मृत्यु हो गई। इमीडिएटली उसमें पंचनामा और पोस्टमार्टम की कार्रवाई कराई गई और प्रथम दृष्टया गवाहों के बयानों के आधार पर लापरवाही पाए जाने से 304 ए में आईपीसी धारा में अपराध दर्ज किया गया।